Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन और आज डे नंबर 11 है मॉक टेस्ट चैलेंज का। हमने 45 डेज का चैलेंज ले रखा है, तो आज डे नंबर कितना है? 11। अब बात करते हैं टेस्ट के स्कोर के बारे में। उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट बात करते हैं जो कि मैंने मैक मॉक टेस्ट में आज खासकर महसूस की है, वो पूरे फीलिंग्स के साथ आपको बताऊंगा। साथ के लास्ट में आपके मॉक टेस्ट के स्कोर बताऊंगा और आपके भी मार्क्स कैसे बूस्ट होंगे वो भी बताऊंगा। तो पूरे वीडियो को देखना बस। देखो सिस्टम क्या हुआ, आज मैंने मॉक टेस्ट दिया मेरे भाई। जैसे ही मैंने मॉक टेस्ट दिया तो पता नहीं यार, रीजनिंग किया सॉल्व, उसके बाद फिर फिर मैंने इंग्लिश किया, फिर जीके किया, फिर मैथ्स किया। और हुआ क्या कि आज ना मेरे से सॉल्व नहीं हो रहा था क्वेश्चन। रियल बात तो ये है, पता नहीं किस वजह से आज क्वेश्चन मुझसे सॉल्व नहीं हो रहा था। और आज सॉल्व तो कर लिया मैंने, सारे मॉक टेस्ट पूरे अटैम्प्ट कर दिए। आज लगा कि स्कोर कम आएगा, पता नहीं क्यों, क्योंकि कम ज़्यादा सा कैलकुलेशन आज गलती हो जा रही थी, दो तीन बार करना पड़ गया। साथ के साथ आज ठंड भी ज़्यादा थी, पता नहीं किस वजह से, लेकिन आज माइंड काम नहीं कर रहा था। सबसे इंपॉर्टेंट बात ये है। देखो टेस्ट में ऐसा होता है, आपके साथ भी हो जाएगा कभी किसी दिन, और किसी दिन लगे कि यार अब मन नहीं कर रहा आज देने का, ठीक है, लेकिन आपको फिर भी देना है। अब देखो आज हुआ क्या, हुआ क्या कि मेरे रीजनिंग में इतने कम मार्क्स मेरे कभी नहीं आए, तीस मार्क्स आए मेरे, इतने कम मेरे कभी नहीं आए, ठीक है ना। चार क्वेश्चन मैंने कर दी गलती। अब मुझे लगा कि मुझे लगा कि मैंने सही किया, लेकिन कैलकुलेशन बार बार एरर हुआ था, मुझे डाउट हो गया था कि यार गड़बड़ होने वाला है कुछ। तो क्वेश्चन टफ नहीं थे, बस मेरे से गलती हो गया। चार क्वेश्चन हो गए गलत। अब रीजनिंग का बात गया, फिर आई बारी इंग्लिश की। तो इंग्लिश में भी मेरे अच्छे खासे गलत हो गए। पैसेज आज टफ पूछा गया था और पैसेज में भी मैंने गलती करके मेरे मार्क्स आए ट्वेंटी फाइव इंग्लिश में। उसके बाद बात करते हैं मैथ्स में। मैथ्स में हर बार की तरह थर्टी फाइव मार्क्स मेरे आए। उसके बाद फिर बात करते हैं, रही बात अब जीके की। तो मुझे लगा कि मेरा स्कोर आज जाएगा कम, मुझे लग रहा था कि आज स्कोर कम जाएगा, लेकिन फिर भी आज वन ट्वेंटी फाइव मार्क्स आ गए मेरे। रीज़न पता है क्या, मेरे जीके में थर्टी फाइव मार्क्स आ गए, जो कि अभी तक मेरे किसी भी मॉक में मेरे जीके में थर्टी फाइव मार्क्स नहीं आए थे। दो क्वेश्चन को थोड़ा सा और अच्छे से तरीके से पढ़ता तो शायद वो दोनों भी सही हो जाता, तो फिर फोर्टी हो जाता। तो मैंने मॉक दिया था भाई तीस जनवरी का, शिफ्ट सेकंड था या थर्ड था, थर्ड था, थर्ड शिफ्ट था, समझ गए। और मैंने, मुझे लगा कि आज स्कोर कम जाएगा, लेकिन फिर भी 125 मैं टारगेट बना रखा हूँ कि 120 से नीचे तो जाना नहीं चाहिए पहला। अब टारगेट न्यू बना रखा है कि 125 से ऊपर ही आना चाहिए, तो 125 बराबर में आ गया। मुझे डर लग रहा था कि आज कहीं कम ना जाए, लेकिन आज मुझे जीके ने जितवा दिया। हर दिन हराता था, दो तीन मौके में मुझे जीके ने थोड़े स्कोर डाउन करवाए थे, लेकिन इस बार मेरे कितने थर्टी फाइव मार्क्स आ गए। इसका रीज़न पता है क्या है? आप बोलोगे तुक्का, नहीं नहीं मेरे भाई, देखो मेरे को पंद्रह क्वेश्चन, पंद्रह से सोलह क्वेश्चन मेरे को आते था, ठीक है ना। पंद्रह क्वेश्चन तक मेरे को जीके में आता था, सोच रहे हो, पंद्रह क्वेश्चन आता था मुझे। उसके बाद क्योंकि जीके में बहुत बड़ी बात होती है, थर्टी प्लस मार्क्स लाना बहुत ही टफ काम है। उसके बाद हुआ क्या कि मैंने दो क्वेश्चन एलिमिनेट करके मारे, वो भी सही निकल गए, एक दो गलत भी हो गया, लेकिन फिर भी थर्टी फाइव स्कोर देख के ना मेरे को बहुत खुशी हुई यार। अगर किसी दिन ऐसा हुआ आपके साथ भी अगर हुआ तो आपके स्कोर डाउन नहीं चले जाएंगे, लेकिन अपने को करना क्या है, जी को करना है बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग, कम से कम पेपर में तो। अब ऐसा हर दिन तो होगा नहीं कि मेरे रीजनिंग में इतने कम मार्क्स आ जाएंगे, ऐसा तो होगा नहीं, लेकिन किसी किसी दिन हो जाता है। तो मैंने जीके ठीक से पढ़ रखी थी, मैंने पॉलिटी कवर कर रखी है, हिस्ट्री कवर कर रखी है, ज्योग्राफी कवर रखी है, साथ के साथ स्टैटिक पोर्शन कवर कर रखे है, जिसकी वजह से मैंने अपने आप को संभाल लिया। देखो ये परिणाम आपके एग्जाम में भी हो सकता है, लेकिन आपको संभालने आना चाहिए कि कैसे आप टैकल कर पाओ। कभी किसी किसी दिन होगा कि आपसे क्वेश्चन नहीं बनेंगे, आते हुए क्वेश्चन छूट जाएंगे, इसका मतलब कि रिग्रेट होना नहीं होता है मेरे भाई, कभी-कभी डिफ़िकल्टी का सामना करना ही पड़ता है। तो मेरे ओवरऑल स्कोर मैंने आपको बता दिया वन ट्वेंटी फाइव मार्क्स आए मेरे। काफ़ी टफ थी पेपर, नहीं आज दिमाग ही नहीं चल रहा था, लेकिन फिर भी मैंने कर दिए। थर्टी जनवरी, थर्टी जनवरी शिफ्ट थर्ड का था। अब सारे डाउट आपके क्लियर हो गए होंगे। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जीके का स्कोर बूस्ट करने के लिए मेरे भाई टेलीग्राम पे मैंने, विश्वास नहीं करोगे, टेलीग्राम पे मैंने अभी तक पाँच से छः लेक्चर, लेक्चर नहीं बोल सकते उसको, पीडीएफ अपलोड किए जेपीजी फॉर्म में, समझ गए। उसमें मैंने अपलोड क्या किया कि आपके सबसे पहले ग्रीन रेवोल्यूशन के पूरा फुल एक्सप्लेनेशन के साथ rabi crops, kharif crops, zaid crops, इससे रिलेटेड। तीसरा मैंने अपलोड किया जितना भी आपका फाइव ईयर प्लान होता है सारे अपलोड कर रखे हैं। उसके बाद कल मैंने अपलोड किया था पूरे एट के एट क्लासिकल डांस विथ उसके जितने भी पर्सनालिटी है, फेमस पर्सनालिटी उनके साथ। और आज मैंने जो आपके क्वेश्चन होते हैं ना डांस रिलेटेड, जो आपके सी जी एल दो हज़ार तेईस, सी पी ओ दो हज़ार तेईस, S S C C H S L दो हज़ार तेईस, S S C M T S दो हज़ार तेईस, S S C G D दो हज़ार तेईस, जितने भी क्वेश्चन पूछे गए ना पूरा कंपाइल करके ना क्वेश्चन दे दिया भाई। इससे बाहर कुछ भी स्टैटिक जी के का जो क्लासिकल डांस है उससे बाहर नहीं जाएगा। अभी डांस बचा है, स्टेट डांस बचा हुआ है मेरे भाई, उसको भी करेंगे धीरे धीरे खात्मा। पहले इसको पूरा रिवीजन कर लो। और जो भाई टेलीग्राम से नहीं जुड़े हुए ना, इसमें तेरा घाटा, दूसरे आपसे निकल जाएंगे आगे, समझ रहे हो। ज्वाइन ज़रूर हो जाना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए आज का वीडियो बनाना था। आज मन नहीं करा था बनाने का, लेकिन जो चैलेंज लिए उसको तो कंप्लीट करना ही पड़ेगा ना, उसको छोड़ नहीं सकते बिल्कुल, क्योंकि हमने चैलेंज लिया है तो उसको कंप्लीट करेंगे। 45 के 45 डेज मॉक टेस्ट दे के सभी को खात्मा करेंगे। ऐसे होना चाहिए प्लान, चाहे वो कोई फेस्टिवल हो, कुछ भी अपन को फ़र्क नहीं पड़ता, फ़र्क पड़ता है बस मॉक टेस्ट लगाने का, एनालिसिस करने का, कितने स्कोर आया आपको बताने का, ताकि आप सब भी मोटिवेट होते रहो। और साथ के साथ जो गलतियाँ हम मैंने कर मैं कर रहा हूँ वो आपसे भी होता होगा, क्योंकि हम सब नॉर्मल है यार, ठीक है ना। हम सब ना कोई बहुत ही एक्स्ट्रा इंटेलिजेंट बच्चे हैं, मीडियोकर है, प्रैक्टिस कर करके कर करके कर करके आगे बढ़ते हैं, तो इसलिए आपको बता दिया। ये सारे बातों को ध्यान रखना। और सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है मेरे भाई, मैं बार बार अब रिपीट नहीं करूँगा, ठीक, जितने बच्चे बचे हैं अब उन्हीं पे मैं उन्हीं को भेजूँगा, टेलीग्राम से जुड़ जाना मेरे भाई। आपको लग रहा हो आप बहुत सारे टीचर से पढ़े होगे, लेकिन जो मैं दे रहा हूँ ना, मैंने भी कहीं से अर्न किए हैं तो आपको दे रहा हूँ ताकि आपकी भी भला हो जाए। बाकी प्रैक्टिस करते रहो, मॉक टेस्ट लगाते रहो, आपका कितना स्कोर आ रहा है वो भी कमेंट सेक्शन में बताते रहो। अगर कम भी आ रहा है तो कोई टेंशन लेने की बात नहीं है, उसको सीखते रहो, सिखाते रहो, अपना यही काम है। और हार मत मानो, बस लास्ट में ही बोलेंगे ना, हार मानना बुरी बात है, हमें तो जीतने की आदत है। हार हार कर ही जीतेंगे सही, लेकिन हार कभी ना मानेंगे हम। और सबसे इम्पोर्टेंट बात, आप सब बहुत वीडियो देखते हो, कोई बात नहीं है, लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। इतना भी बुरा नहीं हूँ मैं, सब्सक्राइब भी कर दो यार, लाइक भी कर दो, शेयर भी कर दो, कम से कम कुछ नहीं कर सकते सब्सक्राइब और लाइक जरूर कर देना। बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन था आज आपके लिए। फिलहाल इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर कोई भी डाउट आपके बच गए होंगे ना, कमेंट सेक्शन में लिख देना, सबकी रिप्लाई मैं देता हूँ। ऑथेंटिक चीज़ें के बारे में पूछना, ये ना कि एक बार एक रॉकेट साइंस पूछ लेना। जो भी चीज़ अगर आपका कमेंट लगा कि यार मुझे बताना चाहिए तो मैं ज़रूर आपको कमेंट का रिप्लाई भी दूंगा, साथ के साथ आपके पर्सनल मैसेज भी करूंगा अगर आपकी कोई तकलीफ बचती है तो। फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। बस वर्दी चाहिए। जय हिंद।